तो ये है इंडिया के छह मेन कोर science ब्रांचेस और इस साल budget आया, इनमें से तीन का budget बढ़ा, तीन का कम हुआ। तो चलिए जानते हैं किसका क्या हुआ। सबसे पहले हम बात करेंगे डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के बारे में, जो हमारे न्यूक्लियर लोग हैं। इनको इस साल मिला 25,000 करोड़ और लास्ट ईयर उन्हें मिला था 25,965 करोड़। आप इनका ग्राफ देखो लास्ट सिक्स ईयर्स का, आप बोलोगे कि मैंने ग्राफ ग्रीन क्यों किया, इसलिए क्योंकि लास्ट ईयर एक्चुअली उन्हें प्रॉमिस किया गया था 22,000 करोड़, जो प्रॉमिस budget था। पर क्या होता है, ईयर के थ्रू बाद में रिवाइज हो जाता है budget अबाउट हाफ वे थ्रू, और उन्होंने एक्स्ट्रा एलोकेशन मिला 25,965 का। तो ये अच्छा भी है बुरा भी है, आपके, आपके ऊपर आप कैसे देखते हो, इसलिए मैंने इसे ग्रीन कर दिया। तो अच्छा बात है न्यू रिएक्टर्स और न्यू रिसर्च के लिए पैसा। अगले हम बात करेंगे department of scientific and industrial research यानी डीएसआईआर। ये काफी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है, आपने सुना होगा सीएसआईआर, एनईएल वगैरह ये सब जो एरोडायनामिक्स रिसर्च करती है। इनके दूसरे रिसर्च भी है जैसे फार्म्स और एनिमल्स, बहुत कुछ बहुत कुछ डीप रिसर्च करते हैं अलग अलग फील्ड्स में। इन्हें इस साल मिला 5,700 करोड़ करीब। अगर आप लास्ट ईयर का देखो तो इन्हें मिला था 5,941 करोड़। आप इनका ग्राफ देखो तो ये ऐसा कुछ है, ये इंटरेस्टिंग है, ऐसा क्यों, मतलब रिलेटिवली लास्ट चार साल या तीन साल में इंक्रीज तो हुआ है, पर हाँ ये डिक्रीज था इस साल का इनके लिए। अगले हम बात करेंगे डीएसटी यानी department of science and technology के बारे में। ये तो आपको पता ही होगा, ये science फंडिंग वगैरह करते हैं, science साइंटिस्ट के ग्रांट्स वगैरह सब मैनेज होता है, काफी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है। इन्हें इस साल मिले 7,931 करोड़। इन्हें 2022 यानी लास्ट ईयर मिले थे 6,000 करोड़ रिवाइज्ड budget. अगर मैं इनका ग्राफ दिखाऊं तो आप यहाँ देखोगे इनका ग्राफ बढ़ रहा है। ये मैंने ग्राफ ऐसे बनाया कि लोएस्ट पॉइंट हमेशा बेस हो इस ग्राफ का, क्योंकि एक पर्सपेक्टिव, एक रिलेटिव पर्सपेक्टिव मिलता है पैटर्न के ऊपर। और मैंने लास्ट सिक्स इयर्स ही लिए है क्योंकि इन्फ्लेशन, लंबे पैटर्न्स लूंगा तो इन्फ्लेशन का वो सब भी आ जाता है उसमें, वो गड़बड़ हो जाता है। तो इसमें भी इन्फ्लेशन का एस्पेक्ट है, पर आप थोड़ा बहुत समझ पाओगे। तो इनका अच्छा चल रहा है। अगले हम बात करेंगे डीपीटी यानी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। ये वैक्सीन्स और हेल्थ रिलेटेड रिसर्च करते हैं या रिस्पॉन्सिबल रिसर्च के लिए। इन्हें इस साल मिले 2683 करोड़, लास्ट ईयर मिले थे 2192 करोड़। आप इनका ग्राफ देखो तो ये काफी अजीब है। अजीब इसलिए क्योंकि पेंडेमिक टाइम के ऊपर ये मेन मिनिस्ट्री काइंड ऑफ बन गई थी और इन्हें बहुत बड़ा एलोकेशन मिला था 2021 में वैक्सीन रिसर्च वगैरह के लिए। तो हाँ, काफी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री, पर इनका ओवरऑल घट गया है पैसा। अगले हम बात करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ science के साइंसेस के बारे में। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री, ओशन से लेके वेदर तक ये सब अर्थ साइंसेस, जियोलॉजी वगैरह पे है। आईएमडी वगैरह आपने सुना होगा, मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट वगैरह, मेट डिपार्टमेंट, ये सब इसके अंडर आते हैं। एनआईओटी, ओशंस रिसर्च वगैरह ये सब इसके अंडर आता है। तो इनको इस साल मिले 3300 करोड़ के आसपास, और पिछले साल का अगर आप देखो तो उन्हें मिलते 2000 करोड़ करीब। अब इनका ग्राफ देखो तो ये राइस के ऊपर है ओवरऑल। तो इस साल काफी सारे रेडार्स वगैरह इंस्टॉल करने के लिए इन्हें पैसा मिला है, तो ये अच्छा ट्रेंड पे चल रहा है ministry of earth sciences. Last but not the least अपना डीओएस यानी डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, इसका कुछ हाल अच्छा नहीं दिख रहा है क्योंकि उन्हें इस साल मिले 2543 करोड़। आप बोलोगे लास्ट ईयर से ज्यादा मिले, लास्ट ईयर तो मिले थे करीब 10,000 करोड़, पर लास्ट ईयर का रिवाइज 10,000 करोड़ था, प्रॉमिस था 13,700 करोड़, यानी मिड ईयर के थ्रू उनके रिव्यू के बाद उनका पैसा कम किया गया लास्ट ईयर। तो हाँ, तो ओवरऑल इनका डाउन ट्रेंड चल रहा है काइंड ऑफ आप बोल सकते हो, या स्टेगनेशन भी आप बोल सकते हो, काइंड ऑफ स्टेगनेट हो गया ये। लास्ट हमने पीक देखा था वो 2019 में जब ऑलमोस्ट तेरह हजार, ऑलमोस्ट 14,000 करोड़ असाइन हुए थे इसे, और लास्ट लोअर्स था 2020 में पेंडेमिक ईयर में, जिसमें कुछ खास एक्टिविटी हुई नहीं थी, वो था 9,500 करोड़ के आसपास। अब मैं से बोलोगे ज्यादा रॉकेट लॉन्चेस हो रहे नहीं, पर रॉकेट लॉन्चेस के अलावा बहुत कुछ करता है ISRO, जैसे रिसर्च और एग्जिस्टिंग डेटा को एनालाइज करना, एनआरसी वगैरह। फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के ऊपर अभी काम चालू होता है, ऐसे नहीं कि इसी साल उसी प्रोजेक्ट पे काम होता है, बहुत कुछ चालू होता है ISRO. लॉन्च एक बहुत छोटा पार्ट है ISRO का। एनीवेज, आउटलुक, आउटलुक, आउट, आउटलुक नहीं, सॉरी, आउटकम budget डॉक्यूमेंट में हमें डिटेल्स भी मिले इस साल क्या प्लान कर रहा है ISRO. इस साल मतलब मार्च 31 के बाद, क्योंकि मार्च 31 से पहले हमें एक G S L V mark three launch मिलेगा मोस्टली और एक एस एस एल वी लॉन्च मिलेगा होपफुली। तो अगर ये डॉक्यूमेंट देखो तो आप देखो दिखेगा कि दो earth observation satellites launch planned है, एक नेविगेशन नाविक का एक एडिशनल सैटेलाइट, एक साइंटिफिक यानी शायद ये मोस्टली आदित्य एल वन, फिर चार P S L V launches, दो G S L V mark two launches, एक नाविक सैटेलाइट के लिए होगा और एक शायद निसार के लिए, देखते हैं क्या होता है। एक L V M three launch, ये मोस्टली चंद्रयान थ्री के लिए G S L V mark three, और एक एस एस एल वी लॉन्च, तो दो एस एस एल वी लॉन्च होंगे इस साल। तो देखते हैं, अगर आप और नीचे आओ तो आपको दिखेंगे कि फाइव जो ई ओ कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स है वो रियलाइज होंगे इस साल, यानी बनेंगे, बन के तो नेक्स्ट ईयर के लिए रेडी हो जाएंगे। तो हाँ, आपके क्या थॉट्स है budget के ऊपर? कुछ चीजें अच्छे थे, कुछ चीजें बुरे थे। ज्ञान की सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत।